जय हिंद दोस्तों तो आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल GARUD पर। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे स्पेशल टेस्ट नंबर फाइव। तो हम डेली gk के 50 क्वेश्चंस करते हैं, तो आज हमारे 250 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएँगे। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है उसे देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि स्वतंत्र भारत की पहली शिक्षा नीति थी वो कब आई थी? तो जो भारत की पहली जो शिक्षा नीति थी वो आई थी उन्नीस सौ अड़सठ के अंदर। अगला क्वेश्चन है, गणगौर किस राज्य का उत्सव है? तो जो गणगौर मनाई जाती है वो मनाई जाती है राजस्थान के अंदर। अगला क्वेश्चन है, वीनू मांकड़ का संबंध किस खेल से है? तो जो वीनू मांकड़ है उनका संबंध है क्रिकेट से। क्रिकेट की ये पूर्व खिलाड़ी थी वीनू मांकड़। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान ने प्रसिद्धि पाई है। तो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां थे, उन्होंने प्रसिद्धि किस कारण से पाई पाई है? तो ये बजाते थे शहनाई, और शहनाई के कारण इन्हें प्रसिद्धि मिली थी। अगला क्वेश्चन है, टिप्पणी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो जो टिप्पणी है यह है गुजरात राज्य का लोक नृत्य। गुजरात के अंदर टिप्पणी लोक नृत्य है वो किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वाइट बॉल किस खेल का शब्द है? तो हम सभी जानते हैं वाइट बॉल है क्रिकेट का शब्द है। अगला क्वेश्चन है, होलकर क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो जो होलकर स्टेडियम है वो कहाँ पर है? इंदौर के अंदर स्थित है। इंदौर के अंदर है होलकर स्टेडियम। अगला क्वेश्चन है, किस कोशिका को, किसे कोशिका का पावर प्लांट कहा जाता है? तो जो माइटोकॉन्ड्रिया है, माइटोकॉन्ड्रिया का, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर प्लांट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मादा युग्मज को क्या कहा जाता है? तो जो मादा युग्मज होता है उसे कहते हैं अंडाणु, और जो नर युग्मज होता है उसे कहते हैं शुक्राणु। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कोशिका में कौन सी पाचन, कोशिका में कौन सी पाचन थैली कहलाती है? तो जो पाचन थैली होती है उसे वो होती है लाइसोसोम। तो लाइसोसोम है, इसको कहते हैं पाचन थैली। अगला क्वेश्चन है, किस पादप का, किसी पादप का वह हिस्सा जो किसी दूसरे पादप के लगाया जाता है कहला, क्या कहलाता है? तो जो इसके किसी पादप के ऊपर दूसरा पादप का जो दूसरा पादप का जो लगाया जाता है उसे कहते हैं कलम। तो कलम होता है, इसके कारण एक पादप पर किसी दूसरी जाति का पादप उगाया जाता है और इसे क्या कहते हैं? कलम कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, दूध को दही में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है। तो जो दूध होता है उसको दही में परिवर्तित करने वाला एंजाइम होता है रेनिन एंजाइम, और ये किसके अंदर होता है? छोटे बच्चों के अंदर पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसकी उपस्थिति से गाय का दूध का रंग पीला हो जाता है? तो जो गाय का दूध है वो पीला होता है कैरोटीन के कारण। यानी गाय के दूध में क्या पाया जाता है? कैरोटीन पाया जाता है, जिसके कारण इसका रंग पीला हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, खट्टे दूध में होता है। तो जो खट्टे दूध में होता है वो होता है लैक्टिक एसिड। जो खट्टा दूध होता है उसके अंदर होता है लैक्टिक एसिड, और ये किस कारण से होता है? लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया होते हैं उनके कारण इसका जो एसिड बनता है वो लैक्टिक एसिड बनता है।
अगला क्वेश्चन है, आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहते हैं? तो जो आरबीसी का कब्रिस्तान कहते हैं वो होती है प्लीहा। प्लीहा यानी स्प्लीन। जो स्प्लीन होती है उसे आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मानव का सबसे बड़ा अंग है। सबसे बड़ा अंग कह दीजिए या सबसे बड़ी जो ग्रंथि होती है वो कौन सी है? तो सबसे बड़ा अंग होता है मानव के अंदर वो होता है यकृत यानी लीवर। लीवर क्या, लीवर क्या क्या काम कर सकता है? ये पित्त का स्त्रवण करता है और यूरिया का निर्माण करता है और विषैले पदार्थ है उनका विसरण करता है और विटामिनों का निर्माण करता है। तो ये चार काम ये लीवर करता है और ये क्या है? मानव की सबसे बड़ा अंग है या सबसे बड़ी ग्रंथि है। अगला क्वेश्चन है, अस्थियों और दांतों के बीच मौजूद कौन सा रासायनिक द्रव्य है? तो जो अस्थियाँ और दांतों के बीच में जो होता है वो होता है कैल्शियम फॉस्फेट। कैल्शियम फॉस्फेट होता है दांतों के अंदर और अस्थियों के अंदर। अगला क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट के अलावा हमारे भोजन में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? यानी एक पहला तो होता है कार्बोहाइड्रेट और दूसरा होता है वसा, यानी वसा के कारण भी हमें एनर्जी यानी ऊर्जा मिलती है। अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन पूछा है, दूध में कौन सी प्रोटीन शर्करा युग्म होता है? तो दूध के अंदर कौन सा प्रोटीन शर्करा युग्म होता है ये हमें बताना है। तो दूध के अंदर एक तो होता है केसीन और एक होता है लैक्टोज। यानी केसीन और लैक्टोज जो होता है वो दूध के अंदर जो प्रोटीन शर्करा होती है ये होती है, पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, फलों का स्वाद मीठा किस कारण से होता है? तो जो फलों की जो फलों का जो स्वाद होता है वो होता है फ्रक्टोज के कारण। फ्रक्टोज जो शर्करा पाई जाती है इसी के कारण इसे इस इनका स्वाद मीठा होता है। अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन पूछा है, विटामिन के का कार्य क्या है? तो जो विटामिन के होता है वो क्या करता है? रक्त का थक्का बनाता है। और रक्त का थक्का किसके, किस कौन से एंजाइम को ये सक्रिय करता है? ये प्रोथ्रोम्बिन होता है। उस पदार्थ के संश्लेषण का निर्माण करना प्रारंभ कर देता है कौन? विटामिन के। और इसके कारण रक्त के अंदर थक्के बनने शुरू हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका क्रायो इंजन, क्रायो इंजन के अंदर, क्रायो इंजन का किसके अंदर क्रायो इंजन का प्रयोग होता है? तो जो रॉकेट होती है जो जिसको अंतरिक्ष में भेजा जाता है उसके अंदर क्रायो इंजन का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है, जल वाष्प में कौन सी उष्मा होती है? तो जल वाष्प है उसके अंदर होती है विशिष्ट उष्मा। विशिष्ट उष्मा उसके अंदर होती है, इसी कारण से हमें जल वाष्प से अधिक हानि पहुंचती है। अगला क्वेश्चन है, कोई पिंड उष्मा का सबसे अधिक अवशोषण कब करेगा? तो जो पिंड होगा अगर वो काला और खुरदरा होगा तो वो सबसे अधिक उष्मा का शोषण अवशोषण करेगा। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश का एक माध्यम से दूसरे माध्यम से माध्यम में गुजारने पर उसकी दिशा में जो परिवर्तन होता है, यानी जो एक माध्यम है अगर एक माध्यम ले लें तो इस माध्यम से अगर गुजारेंगे तो उसकी दिशा में परिवर्तन होगा, तो इसे क्या कहा जाता है? तो इसे कहते हैं अपवर्तन। और अगर पूरा ही परिवर्तन हो जाए तो इसे क्या कह देंगे? परावर्तन। इसे कहेंगे परावर्तन अगर पूरा परिवर्तन हो जाए, और अगर कुछ थोड़ा, थोड़ी बहुत मात्रा में अगर परिवर्तन होता है तो इसे अपवर्तन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रिज्म में से प्रकाश को गुजारने पर सबसे अधिक कौन सा रंग परिवर्तित होता है? तो प्रिज्म में से अगर हम प्रकाश को गुजारेंगे तो पूछा है कि कौन सा रंग सबसे ज़्यादा परिवर्तित होगा। तो सबसे ज़्यादा जो परिवर्तित होने वाला रंग होगा वो हो जाएगा बैंगनी रंग, क्योंकि बैंगनी रंग इसलिए सबसे ज़्यादा परिवर्तित होता है क्योंकि इसका जो तरंग दैर्घ्य है, तरंग दैर्घ्य है, तरंग दैर्घ्य, तरंग दैर्घ्य वो सबसे कम होता है, सबसे कम होता है किसका? बैंगनी रंग का। अगला क्वेश्चन है, ल्यूमेन किसका मात्रक होता है? तो जो ल्यूमेन है वो किसका मात्रक होता है? यह होता है ज्योति फ्लक्स का, यानी ल्यूमेन मात्रक होता है ज्योति फ्लक्स का। अगला क्वेश्चन है, श्वेत रंग कितने रंगों का मिश्रण है? तो जो श्वेत रंग होता है वो कितने रंगों का मिश्रण होता है? तो ये होता है सात रंगों के मिश्रण से बनता है श्वेत रंग, यानी रंग यानी सफ़ेद रंग बनता है। अगला क्वेश्चन है, परमाणु घड़ी किसके संक्रमण पर आधारित होती है? तो जो परमाणु घड़ी होती है ये होती है सीजियम के ऊपर आधारित होती है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा लेंस किरणों को अभिकेंद्रित करता है? तो जो अभिकेंद्रित करने का कार्य करता है वो करता है, तो ये करता है अवतल लेंस। जो अवतल लेंस होता है ये किरणों को अभिकेंद्रित यानी एक जगह पर इकट्ठा करता है। कौन? जो अवतल लेंस होता है वो अभिकेंद्रित करता है। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडलीय घटना को क्या कहा जाता है? तो जो वायुमंडलीय घटना होती है इसे कहते हैं मौसम विज्ञान। और मौसम विज्ञान को जो वर्ड होता है वो वर्ड होता है मेट्रियो, मेट्योरोलॉजी, मेट्योरोलॉजी ये कहा जाता है किसको? वायुमंडलीय घटना को मौसम विज्ञान कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी होती है? तो जो वायुमंडल है उसके अंदर सबसे निचली परत होती है वो होती है क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल होती है। और उसके बाद समताप मंडल होता है, और उसके बाद होता है मध्य मंडल यानी मीजोस्फीयर, जो मध्य मंडल होता है। उसके बाद होता है आयन मंडल, और सबसे बाहरी परत होती है उसे कहते हैं बहिर्मंडल, बहिर्मंडल या एक्सोस्फीयर। अगला क्वेश्चन है, वायु में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना है? तो वायु में सबसे ज़्यादा क्या है? नाइट्रोजन है, और नाइट्रोजन का प्रतिशत है अठहत्तर पॉइंट जीरो तीन परसेंट।
अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के ऊपर मौजूद वायुमंडलीय परतों की संख्या क्या है? तो जो वायुमंडलीय पर, जो परतें होती है वो है पाँच। पाँच परतें होती है, जैसे पहली है क्षोभ मंडल, दूसरी है समताप मंडल, तीसरी है मध्य मंडल, चौथी है आयन मंडल और पांचवी क्या होती है? बहिर्मंडल। तो ये पाँच परतें इस पृथ्वी के ऊपर जो वायुमंडल है उसके ऊपर पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परावर्तित करती है। तो जो रेडियो तरंगों को परावर्तित करने का काम करती है वो करती है आयन मंडल। जो आयन मंडल होती है वो रेडियो तरंगों को परावर्तित करती है और ये वायुमंडल के ऊपर 80 से 400 किलोमीटर तक पाई जाती है। जो आयन मंडल है वो 80 से 400 किलोमीटर तक पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, ओजोन छिद्र कहाँ पर है? तो जो ओजोन छिद्र है वो है अंटार्कटिका महासागर के ऊपर, अंटार्कटिका महासागर के ऊपर है। और ओजोन कहाँ पर पाई जाती है? ओजोन पाई जाती है, ओजोन जो ओजोन जो लेयर है वो पाई जाती है समताप मंडल के अंदर, यानी स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर पाई जाती है। और ओजोन जो है पराबैंगनी किरणें हैं उनको सतह पर नहीं आने देती। और जो समताप मंडल, समताप मंडल है उसमें प्रभावित होने वाली जो ग्रीन हाउस गैसें हैं, यानी जो समताप मंडल के अंदर जो प्रभावित होने वाली जो ग्रीन हाउस गैसें हैं उनके कारण ओजोन जो ओजोन छिद्र है उसका निर्माण होता है, यानी ओजोन को हानि पहुँचती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा संविधान मिनी मिनी संविधान कहलाता है? तो जो मिनी संविधान है वो कहा जाता है बयालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था, कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर के अंदर। और इसके अंदर प्रस्तावना में संशोधन किया गया था और अनुच्छेदों में भी इसका, इसके अंदर संशोधन किया जा सकता है, तो इसे मिनी संविधान कहा जाता है। और जो भीमराव अंबेडकर जी थे उन्होंने इसको संविधान की आत्मा कहा था। अगला क्वेश्चन है, भारत में एकल नागरिकता कहाँ से ली गई है? तो जो भारत में एकल नागरिकता है ये ली गई है इंग्लैंड से, भारत में एकल नागरिकता ली गई है। और यूएसए में कौन सी नागरिकता है? दोहरी नागरिकता है। और इंग्लैंड और भारत के अंदर कौन सी है? एकल नागरिकता होती है। अगला क्वेश्चन है, भाग दो किससे संबंधित है? तो जो भाग दो है वो है नागरिकता से संबंधित। जो नागरिकता होती है उससे संबंधित है। और इसके अंदर कौन से अनुच्छेद आते हैं? अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक जो आते हैं वो सभी नागरिकता के अंदर यानी भाग दो के अंदर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निर्माता किसे कहते हैं? तो जो भारतीय संविधान के निर्माता है वो कहते हैं भीमराव अंबेडकर और ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन है, चीन की मुद्रा क्या हो, क्या है? तो जो चीन की मुद्रा है वो है युआन, या इसको कहते हैं रेमनबी। जो रेमनबी है यह भी इसे कहते हैं युआन और ये चीन की मुद्रा है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक ज्वार भाटा कहाँ पर आता है? तो भारत में सबसे अधिक ज्वार भाटा आता है वो गुजरात के जो कोखा जो जो है जगह है उसके अंदर ज्वार भाटा सबसे अधिक आता है।
अगला क्वेश्चन है, सिक्किम की राजधानी क्या है? तो जो सिक्किम की राजधानी है वो है गंगटोक। अगला क्वेश्चन है, भारत किस गोलार्ध के अंदर स्थित है? तो जो भारत है वो विश्व के किस गोलार्ध के अंदर स्थित है? तो जो भारत है, ये जैसे ग्लोब है, इसके अंदर भारत है यहाँ पर, तो यह हो गया उत्तर पूर्वी के अंदर, उत्तर और पूर्व के अंदर होता है भारत। अगला क्वेश्चन है, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो जो भारत की जो मुख्य भूमि है उसका दक्षिणतम बिंदु है केप कोमोरिन। केप कोमोरिन है भारत का दक्षिणतम बिंदु, यानी मुख्य भूमि है जो भारत की उसका है केप कोमोरिन। अगला क्वेश्चन है, एस आकार का महासागर कौन सा है? तो जो एस आकार का महासागर है वो अटलांटिक महासागर है। अगला क्वेश्चन है, किस महाद्वीप से तीनों रेखाएं भूमध्य, कर्क और मकर रेखा गुजरती है? तो ये गुजरती है अफ्रीका महाद्वीप से। अगला क्वेश्चन है, पक्षियों का महाद्वीप किसे कहते हैं? तो जो पक्षियों का महाद्वीप है वो है दक्षिण अमेरिका, यानी दक्षिण अमेरिका को पक्षियों का महाद्वीप कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो जो सबसे बड़ा महासागर है वो हो जाएगा प्रशांत महासागर, और सबसे छोटा हो जाएगा आर्कटिक महासागर, यानी सबसे छोटा और छिछला होता है। सबसे छोटा है आर्कटिक महासागर और सबसे बड़ा है प्रशांत महासागर। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ी और सबसे लंबी झील कौन सी है? तो जो कैस्पियन सागर है वो सबसे बड़ी भी है और सबसे लंबी भी जो झील है वो कैस्पियन सागर है। तो ये थे अपने 250 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं। तो ये वीडियो आपको कैसे लग रही है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं एंड चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching this video.